तो आज हम देखेंगे VFly video कैसे सेव करें। जी हाँ दोस्तों, VFly जैसा कि आप सबको पता है वीडियो स्टेटस मेकर ऐप है। यहाँ पे आप वीडियो स्टेटस बना सकते हैं जिसको आप अलग-अलग प्लेटफॉर्म पे शेयर कर सकते हैं। व्हाट्सएप, इंस्टाग्राम, अलग-अलग प्लेटफॉर्म पे शेयर करने के लिए आप इसमें स्टेटस बना सकते हैं। तो दोस्तों इन वीडियोस को बनाने के बाद इसको सेव कैसे करना है आज हम इस वीडियो में देखने वाले हैं। तो दोस्तों वीडियो स्टार्ट करने से पहले अगर अभी तक आपने हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो ऐसे ही लेटेस्ट अपडेट्स के लिए हमारे चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए और बेल आइकन प्रेस करना मत भूलिएगा। तो चलिए दोस्तों शुरू करते हैं अपना वीडियो। आप जैसे ही ऐप ओपन करेंगे तो इस इंटरफेस पे आ जाएंगे। यहाँ पे आपको फिर बहुत सारे थीम्स मिल जाएंगे। तो यहाँ पे आप कोई भी एक थीम चूज़ कर लीजिए। उसके बाद हम देखते हैं उसको कैसे एडिट करना है। तो आपको अगर VFly video कैसे यूज़ करना है इसका अगर पूरा ट्यूटोरियल देखना है तो उसकी लिंक मैंने अपने वीडियो के डिस्क्रिप्शन में दे दिया, आप वहाँ से जाके उसको देख सकते हैं। तो दोस्तों यहाँ पे मैंने थीम चूज़ कर लिया है। थीम चूज़ करने के बाद यहाँ पे आपको रिप्लेस फ़ोटो का ऑप्शन आ रहा है। तो यहाँ पे आप पूरी अपनी पहले एडिटिंग कंप्लीट कर लीजिए। उसके बाद आपको मेक पे क्लिक करना है। तो अभी मैं यहाँ पे अपनी फ़ोटो जो है वो रिप्लेस कर लेता हूँ। तो यहाँ पे मैंने अपनी एडिटिंग कंप्लीट कर ली। उसके बाद मैं मेक पे क्लिक करता हूँ। आप मेक पे क्लिक करेंगे तो आप देखेंगे यहाँ पे आपको सेव्ड सक्सेसफुली का एक ऑप्शन आ गया है। Saved successfully to your album, मतलब कि सक्सेसफुली आपकी एल्बम में सेव हो गया है, आपकी गैलरी में सेव हो गया है। तो यहाँ पे आपको वीडियो को सेव करने के लिए कुछ नहीं करना है, आप पहले अपनी पूरी एडिटिंग कंप्लीट कर लीजिए। उसके बाद जैसे ही आप मेक पे क्लिक करेंगे तो ये ऑटोमेटिकली उसको आपकी गैलरी में सेव कर देगा। उसके बाद यहाँ पे आपको अगर और भी प्लेटफॉर्म पे इसको शेयर करना है तो शेयर करने का ऑप्शन आ रहा है, पोस्ट करना है तो पोस्ट करने के ऑप्शन आ रहा है। अगर इसको आपको लाइव वॉलपेपर बनाना है अपने मोबाइल फ़ोन पर तो उसका भी यहाँ पे आपको ऑप्शन दिया हुआ है। तो मैं आपको गैलरी में दिखा देता हूँ ये कहाँ पे सेव होगा। दोस्तों आप जैसे ही अपनी गैलरी ओपन करेंगे तो यहाँ पे आपको वीडियोस का एक फोल्डर मिल जाएगा। आपके मोबाइल में वीडियोस का एक फोल्डर होगा, वहाँ पे भी आप जाके इस वीडियो को देख सकते हैं। और रिसेंट का भी एक फोल्डर होता है तो वहाँ पे भी आप इसको देख सकते हैं। तो हमने रिसेंट वाला फोल्डर ओपन कर लिया है। यहाँ पे मैं आपको दिखा देता हूँ जो भी हमने अभी यहाँ पे वीडियो एडिट किया है वो यहाँ पे आपको दिखाई दे जाएगा। तो आप देख रहे हैं यहाँ पे यही वीडियो अभी हमने एडिट किया था और इसी को हमने सेव किया था। ये तो ये आपकी गैलरी में भी सेव हो चुका है। तो दोस्तों आपने देखा हमने कैसे VFly app में वीडियो को सेव किया। वीडियो कैसा लगा आप हमें कमेंट करिए, वीडियो को लाइक और शेयर ज़रूर करिएगा। Thank you friends.